या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। माघ मास की गुप्त नवरात्रि की आज पांचवी नवरात्रि है। आज के दिन माता छिन्नमस्तिका की पूजा अर्चना की जाती है और उनकी कथा पूर्ण श्रद्धा भाव से सुनी जाती है और पढ़ी जाती है। माँ छिन्नमस्तिका जहाँ एक ओर मनुष्य के मन में स्थित इंद्रियों को शांत करने का कार्य करती हैं, वहीं दूसरी ओर अपने भक्त की चिंताओं को अपने मस्तक पर धारण करके भक्तों को चिंता मुक्त करती हैं। माँ छिन्नमस्तिका का एक बड़ा ही सुंदर मंदिर हिमाचल के ऊना ज़िले में स्थित माता चिंतपूर्णी के नाम से विख्यात है। कहा जाता है वहाँ पर जो कोई भी अपनी चिंता माता के चरणों में पूर्ण भक्ति भाव से समर्पित कर देता है, माँ उसे चिंता मुक्त कर देती है। माँ छिन्नमस्तिका का ये मंदिर माँ सती के बावन शक्तिपीठों में सम्मिलित है। चलिए माता के चरणों में ध्यान लगाते हुए उनकी कथा का श्रवण करते हैं। एक समय की बात है, माता पार्वती अपनी सहचरियों जया और विजया के साथ भ्रमण के लिए निकली। भ्रमण करते करते काफी दूर आ गई और वहां माँ पार्वती की नज़र मंदाकिनी नदी पर पड़ी, जिसका सुंदर, स्वच्छ और पवित्र जल देखकर माँ पार्वती ने स्नान की इच्छा प्रकट की और उन्होंने जया विजया से भी कहा कि तुम भी इस पवित्र नदी में स्नान करो। तब जया विजया ने क्रोध और रूखे शब्दों में माता पार्वती से कहा कि वह यात्रा करते करते थक चुकी हैं और उन्हें बहुत अधिक भूख लगी है, ऐसे में वह स्नान नहीं कर सकती। माँ पार्वती ने अपनी सहचरियों से कहा कि व्यक्ति को अपनी इंद्रियों पर वश होना चाहिए। तुम मेरी सखियों समान हो, तुम्हें तो ऐसा ज़रूर से करना चाहिए। किंतु जया विजया ने माँ पार्वती की बातों पर ध्यान नहीं दिया। माता पार्वती स्नान के लिए चली गई। कुछ देर तक जया और विजया ने माँ पार्वती की प्रतीक्षा की और उसके बाद पुनः माता को आवाज़ लगाई और कहा कि हमारे लिए कुछ भोजन का प्रबंध करो, हमसे अब ये भूख और सहन नहीं हो रही। इतना सुनते ही माता पार्वती मंदाकिनी नदी से बाहर आई और अपने दिव्य रूप के दर्शन दिए। माँ के इस दिव्य रूप में माता के तीन नेत्र हैं, दो भुजाएं हैं, एक पांव आगे की ओर है और एक पांव पीछे की ओर है। एक हाथ में वह खड़ग धारण की हुई हैं और उसी खड़ग से वह अपने शीश को छिन्न करती हुई रक्त की धाराएं बहा रही है। माता की तीन रक्त की धाराएं बह रही हैं, जिसमें जया और विजया माता के रक्त का पान करती हैं और तीसरी धारा में माता का मुंड स्वयं रक्त का पान कर रहा है। रक्त पान करने के बाद जया विजया स्वयं को अत्यंत शांत महसूस करती हैं।
और देवी से प्रार्थना करती हैं कि वह पुनः पार्वती के सौम्य स्वरूप में लौट आए। माँ पार्वती उनकी पुकार सुन लेती है। तो जिस प्रकार माता पार्वती ने जया विजया का उद्धार किया, हमारा भी उद्धार करें, सबका उद्धार करें। तो बोलो माँ छिन्नमस्तिका की जय, अम्बे मात की जय।